नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद है कि आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ सुपर डिलीशियस एंड बेस्ट भिंडी दो प्याजा की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस फ्लेम को ऑन करके कढ़ाई गर्म हो जाने पे हमें इसमें डाल देना है सरसों का तेल। और सरसों के तेल जब गर्म होके उसमें से हल्का सा धुआं उठने लगे तो हम गैस फ्लेम को ऑन कर देना और तेल को ठंडा होने देना है। फिर उसके बाद गैस फ्लेम को ऑन करके हमें उसमें डाल देना है जीरा। और जीरे से जब हल्की हल्की भीनी भीनी खुशबू निकलने लगे तो उसमें डाल देना है इसमें बारीक कटे हुए मिर्च। मैंने यहाँ पे तीन मिर्च डाले हैं और मिर्च जब पक जाए उसके बाद हमें डाल देना है इसमें बारीक कटे हुए प्याज। यहाँ पे मैंने दो प्याज यूज किए हैं बड़े साइज़ के और दो बड़े साइज़ के टमाटर मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा। दो से तीन लोगों के लिए मैं ये रेसिपी बना रहा हूँ, तो इसी रेशियो में आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो प्याज को कंटिन्यूसली चलाते हुए हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। तो देख सकते हैं प्याज हम प्याज पका लेने के बाद अब मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो यहाँ पे अदरक और लहसुन को कूट के भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे पेस्ट यूज़ किया है। तो अदरक लहसुन के पेस्ट को प्याज के साथ भी हम थोड़े टाइम तक भून लेंगे और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। दोस्तों टमाटर को जितना बारीक हम कट कर सकते हैं उतना बारीक हमें कट करना है, जिससे कि आसानी से गल जाए। अब टमाटर डालने के बाद हमें इसमें डाल देना है स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को गलने तक हम इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो दोस्तों अब टमाटर पकने के बाद हम चलते हैं। अब इसके बाद हम डालेंगे इसमें मसाले, जिसमें डाले मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से ज़्यादा हल्दी पाउडर और आधा चम्मच के इतना तीखी लाल मिर्च। और उसके बाद डाला है मैंने एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर और उसके बाद एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसके बाद मैं इसमें डाल रहा हूँ काफ़ी अच्छे से फेंटा हुआ चार से पाँच बड़े चम्मच दही। अब इन सभी को अच्छे से हम चलाकर मिक्स कर लेंगे और दही को पका लेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगा थोड़ा सा पानी मसालों को काफ़ी अच्छे तरीके से पकाने के लिए। और अच्छे तरीके से पानी में मसालों को मिक्स कर लेने के बाद हम इसे ढक के पका लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। हमारे पक चुके हैं। अब यहाँ पे हम थोड़ी सी ग्रेवी तैयार करेंगे इन मसालों की। ज़्यादा पतली ग्रेवी नहीं करनी, थिक ग्रेवी तैयार करेंगे। तो अंदाजे से यहाँ पे लगभग 100 एम एल पानी मैंने इसमें और ऐड कर दिया है और इसे ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे।
ताकि ग्रेवी हमारी काफ़ी अच्छे तरीके से पक के तैयार हो जाए। तो अब यहाँ पे मैंने इसे ढक दिया है। अब चलेंगे हम अपने दूसरे प्रोसेस पे। यहाँ पे एक पैन में मैंने डाल दिया है सरसों का तेल और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें लगभग एक इंच साइज़ में कटा हुआ भिंडी डालेंगे और ये सारा प्रोसेस यहाँ पे हम हाई फ्लेम पे करेंगे। अब भिंडी को हम सॉफ्ट कर लेंगे हल्का सा, पूरे अच्छे तरीके से हमें यहाँ भिंडी को नहीं पकाना है अभी। तो भिंडी को कंटिन्यूसली हाई फ्लेम पे चलाते हुए थोड़ा सा हम इसको पका लेंगे, जिस तरीके से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे ऑनियन पीटल्स, प्याज के चौकोर कटे हुए टुकड़े। अब इसे भी हम कंटिन्यूसली हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे। हमें इसे काफ़ी अच्छे तरीके से पकाना नहीं है, बस इसका कच्चा वाला फ्लेवर निकल जाए। अब इसके बाद उसी तरीके से हमें टमाटर के टुकड़ों को भी इसमें डाल के पका लेना है। तो दोस्तों देख सकते हैं भिंडी, प्याज और टमाटर हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से पक चुका है और दूसरी तरफ हमारी ग्रेवी भी बनके तैयार है। तो अब दोस्तों उन प्याज, भिंडी और टमाटर को हम इस ग्रेवी में डाल के लगभग दो से तीन मिनट कंटिन्यूसली चला के पका लेंगे। मसालों को भिंडी के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने के बाद और दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेने के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ करके पाँच से सात मिनट के लिए इसको ढक के छोड़ देंगे। और लीजिए दोस्तों, फिर तैयार है हमारा सुपर डिलीशियस भिंडी दो प्याजा की रेसिपी। आप एक बार इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिए और रेसिपी कैसी लगे कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।